नमस्ते बच्चों बोलती बोक्स विद अंचली चानल पर आपका स्वागत है इस वीडियो में बाल महाभारत कथा भाग आठ कंड पढ़ेंगे प्रश्नुत्तर का लिंक डिस्क्रिप्शन में है पांडवों ने पहले ख्रपाचारे से और बाद में द्रोणाचारे से अस्त्र शस्त्र की शिक्षय पाई उनको जब विद्या में काफी निपुर्ता प्राप्थ हो गई तो एक भारी समारों किया जिसमें समने अपने कौशल का प्रदर्शन किया सारे नगरवासी इस समारों को देखने आये थे तरह तरह के खेल हुए और हरेक राजकुमार यही चाहता था कि वहे सबसे बढ़ कर निकले आपस में प्रतीस परधा बड़े जोर की थी परन्तु तीर चलाने में पांडु पुत्र अर्जुन का कोई सानी ना था अर्जुन ने धनुश विद्या में गमाल का खेल दिखाया उसकी अध्वुच चतुर्ता को देखकर सभी तरशक और राजवर्श के सभी उपस्थित लोग दंग रहे गई यह देखकर दुर्योधन कामान इशा से जलने लगा अभी खेल हो ही रहा था कि इतने में रंग भुमी के द्वार पर खाम ठोकते हुए इत रोबीला और तेजस्वी युवक मस्तानी चाल से आकर अर्जुन के सामने खड़ा हो गया यह युवक कोई और नहीं अधिरत द्वारा पोशित कुंती पुत्र करण ही था लेकिन उसके कुंती पुत्र होने की बाद किसी को मालुम ना थी रंग भूमें आते ही उसने अर्जुन को ललकारा अर्जुन जो भी कर्टब तुमने यहां दिखाए है उससे बढ़कर कौशल मैं दिखा सकता हूं क्या तुम इसके लिए तैयार हूं इस चुनौती को सुनकर तर्शक मंडली में बड़ी खलबली मच कई पर ईशा की आप में जलने वाले दुर्योधन को बड़ी राहत मिली वे बड़ा प्रस्म हुआ उसने तपाक से कर्ण का स्वागत किया और उसे च्छाती से लगा कर बोला कहो कर्ण कैसे आई बताओ हम तुम्हारे लिए क्या कर सकते हैं कर्ण बोला राजन मैं अर्जुन से द्वंद्यूद और आप से मित्रता करना चाहाता हूं कर्ण की चुनाती को सुनकर अर्जुन को बड़ा तैश आया वह बोला कर्ण सभा में जुब्विन बुलाए आते हैं और जुब्विना किसी के पूछे बोलने लगती हैं वे निंदा के योग्ये होते हैं यह सुनकर कर्ण ने कहा अर्जुन यह उत्सब केवल तुम्हारे लिए ही नहीं मनाया जा रहा है सभी प्रजाजन इसमें भाग लेने का अधिकार रखते हैं वे अर्थ डिंगे माणने से फाइदा क्या चलो तीरो से बात कर ले जब कर्ण ने अर्जुन को योग चुनोती दी तो तर्शकों ने तालिया बचाएं उनके दो दल बन गई एक तल अर्जुन को बढ़ावा देने लगा और दूसरा कर्ण को इसी प्रकार वहां इकठी स्त्रियों में भी दो दल बन गई कुनती ने कर्ण को देखते ही पहचान लिया और भै तथा लज्जा के मारे मूर्चित से हो गई उसकी यह हालत देखकर विदुर ने दासियों को बुलाकर उसे चेत करवाया इसी बीच क्रपाचारे ने उठकर कवन से कहा अज्यात वीर महाराज पांडु का पुत्र और कुरुवंश का वीर अर्जुन तुम्हारे साथ द्वन्द युद करने के लिए तैयार है किम्तु तुम पहले अपना परीचे दो दो, तुम कौन हो, किसके पुत्र हो, किस राजकुल को तुम विबूशित करते हो द्वन्द युद बराबर वालों में ही होता है, कुल का परीचे पाई बगय राजकुमार कभी द्वन्द करने को तैयार नहीं होते क्रपाचारे की यह बात सुनकर कर्ण का सिर्फ जुग गया कर्ण को इस तहें देट कर दुर्योधन उठ खड़ा हुआ और बुला अगर बराबरी की बात है तो मैं आज ही कर्ण को अंग देश का राजा बनाता हूँ यह कहकर दुर्योधन ने तुरंद पिता महा भीश्म और पिता ध्रताश से अनुमती लेकर महीं रंग भूमी में ही राज भिशेक की सामगरी मंगवाई और कर्ण का राज भिशेक करके उसे अंग देश का राजा खोशित कर दिया इतने में बूढ सार्थी अधिरत जिसने कर्ण को पाला था लाठी टेकता हुआ और भैके मारे कापता हुआ सभा में प्रवेश हुआ कर्ण जो अभी अभी अंग देश का नरेश बना दिया गया था उसको देखते ही धनुष नीचे रखकर उठ खड़ा हुआ और पिता मानकर बड़े आदर के साथ उसके आगे सिर्न वाया बूले ने भी बेटा कहकर उसे गले लगा लिया यह देखकर भीम खुब कहका मारकर हस पड़ा और बोला सार्थी के बेटे धनुष छोड़कर हाथ में चाबोक लो चाबोक वही तुम्हें शोभदेगा तुम भला कबसे अरजुन के साथ द्वांद युद करने के योगे हो गए यह सब देखकर सभा में खलबली मच गई इस समय सूरज भी डूब रहा था इस कारण सभा विसरज हो गई मशालों और दीपकों की रोशनी में दर्शक व्रंद अपनी अपनी पसंद के अनुसार अर्जुन कर्ण और दुर्योधन की जय बोलते जाते थे इस घटना के बहुत समय बात एक बार इंद्र बूरे ब्रहामन के वेश में अंगनरेश कर्ण के पास आए और उसके जन जात कवच और कुंडलों की भिक्षा मांगी इंद्र को डर था कि भावी युद में कर्ण की शक्ति से अर्जुन पर विपत्ति आ सकती है इस कारण कर्ण की ताकत कम करने की इच्छा से ही उन्होंने उससे यह भिक्षा मांगी थी कर्ण को सुर्य देव ने पहले ही सचेत कर दिया था कि उसे धोका देने के लिए इंद्र ऐसी चाल चलने वाले हैं परन्तु कर्ण इतना दानी था कि किसी के कुछ मांगने पर वहमना कर ही नहीं सकता था इस कारण यह जानते हुए भी कि भिकारी के वेश में इंद्र धोखा कर रहे हैं कर्ण ने अपने जनजात कवच और कुंडल निकालकर भिक्षा में दे दिये इस अद्बुत दानवीरता को देखकर इंद्र चकित रहे गए कर्ण की प्रशंसा करते हुए बोले कर्ण तुमसे मैं बहुत प्रस्ण हूँ तुम जो भी वर्दान चाहो मांगो कर्ण ने देवराज से कहा आप प्रस्ण है तो शत्रों का संहार करने वाला अपना शक्ती नामक शस्र मुझे प्रदान करी बड़ी प्रसंता के साथ अपना वह शस्र करण को देते हुए देवराज ने कहा युद में तुम जिस किसी को लक्ष करके इसका प्रयोग करोगे वह अवश्य मारा जाएगा परन्तु एक ही बार तुम्हें इसका प्रयोग कर सकोगे तुम्हारे शत्र को मारने के बार यह मेरे पास वापस आ जाएगा इतना कहकर इंद्र चले गए एक बार कंड को पशुराम जी से ब्रह्मास्त्र सीखने की इच्छा हुई इसलिए वह ब्रह्मन के वेश में पशुराम जी के पास गया और प्रार्टना के कि उसे शिष्य स्विकार करने की रपा करे परश्राम जी ने उसे ब्रह्मन समझ कर शिष्य बना लिया इस प्रकार छल से कंड ने ब्रह्मास्त्र चलाना सीख लिया एक दिन परश्राम कंड की चांग पर सिर्रकर सो रहे थे इतने में एक काला भौरा कंड की चांग के नीचे खुश गया और काटने लगा कीडे के काटने से कंड को बहुत पिड़ा हुई और जांग से लभू की थारा बहने लगी पर कंड ने इस भर से कहीं गुरुदे की नीद न खुल जाए जांग को जरा भी हिलाया डुलाया नहीं जब खून से परशाम की ते फीगने लगी तो उनकी नीद खुली उन्होंने देखा कि कंड की जांग से खून बह रहा है यह देखकर परशाम बोले बेटा सच बताओ तुम कौन हो तब कंड असली बात ना छिपा सका उसने स्विकार कर लिया वे ब्राम्मर नहीं बलकि सू पुत्पुत्र है यह जानकल पशुराम को बड़ा क्रोधाया आतहें उन्होंने उसी घड़ी कर्ण को श्राब देते हुए कहा चुकि तुमने अपने गुरु को ही धोका दिया है इसलिए जो विद्या तुमने मुस्ते सीखी है वहें अंच समय में तुम्हारे किसी काम ना आएगी एन वक्त पर तुम उसे भूल जाओगे और रणशेत में तुम्हारे रत का पईया प्रत्वी में धस जाएगा कर्श्राम जी का यह शाब छूटा ना हुआ जीवन भर कर्ण को उनकी सिखाई हुई ब्रहमास विद्या याद रही पर कुरुशेत्र के मैदान में अर्जुन से युद करते समय कर्ण को वे याद ना रही दुर्योधन के घनिष्ट मित्र कर्ण ने अंत समय तक कौर्वों का साथ ना छोड़ा कुरुशेत्र के युद में भीश्म तथा आचारे द्रोण के आहत को जाने के बाद दुर्योधन ने कर्ण को ही कौरव सेना का सेनापती बनाया था कर्ण ने तो दिन तक अधभुत कुशलता के साथ युद का संचालन किया आखिर जब श्रापपश उनके रत का पहिया जमीन में धस गिया और वह धनोश बान रखकर जमीन में धसा हुआ पहिया निकालने का प्रयत्न करने लगा तभी अर्जुन ने उस महरती पर प्रहार किया माता कुंती ने जब यह सुना तो उनके दुख का पार ना रहा वाल महाभारत कथा का भाग आठ समाग्ध होता है अगला भाग द्रोण अचारे है प्रश्नुत्तर का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है वीडियो देखने के लिए धन्यवाद टेक केर बाई-बाई झाल एफ बाई